हेलो दोस्तों, welcome back to our channel Billion Education, where we aim to reach and teach billion population. तो प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं volume strength of H two O two. तो ये क्या होता है volume strength of H two O two, ये आज हम देखेंगे और इससे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, ठीक है जी हाँ, न्यूमेरिकल बेस। तो सबसे पहले हम ये समझेंगे कि Volume Strength का डेफिनेशन क्या है। तो देखिए यहाँ पे लिखा गया है volume strength of H two O two, जिसे हम रिप्रेजेंट करते हैं सिंबल we से। वी मतलब volume strength of H two O. क्या होता है volume strength of H two O two? Volume of oxygen gas produced by the decomposition of one litre H two O two solution is known as volume strength of H two O two. इसका मतलब क्या है कि अगर एक litre H two O two solution है और उसका डिकम्पोजिशन हुआ, हम सब जानते हैं एच टू ओ टू के डिकम्पोजिशन से वाटर और ऑक्सीजन गैस बनती है, तो एक litre H two O two से कितने लीटर ऑक्सीजन गैस लिबरेट हुई, समझ में आ रहा है? अगर मैंने लिख दिया कि बीस लीटर ऑक्सीजन गैस लिबरेट हुई, बीस लीटर ऑक्सीजन गैस लिबरेट हुई, इसका मतलब एच टू ओ टू का जो Volume Strength है वो कितना है? जी हाँ, ट्वेंटी we. पाँच लीटर ऑक्सीजन गैस रिलीज हुई या लिबरेट हुई तो volume strength of H two O two कितना है? Five we. इसी को समझते हैं थोड़ा और एक तरीके से, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा गया है इस कंटेनर पे ten V H two O two. इसका मतलब क्या है? Ten litre of oxygen gas at N T P और एस टी पी। जी हाँ, ये जो कंडीशन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों। S T P, N T P आप सब जानते हैं, इसी कंडीशन पे हम मोल का कैलकुलेशन करते हैं। आप सबको पता है किसी भी गैस का वन मोल होता है तो वो एस टी पी पे कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई करता है? Twenty two point four D M cube. Is that clear? यहाँ पे एस टी पी और एन टी पी दोनों एक ही, ठीक है। Normal temperature and pressure and standard temperature and pressure is produced by decomposition of one litre of H two O two solution. मतलब अगर उसके ऊपर लिख दिया है कंटेनर के ऊपर ten volume H two O two, इसका मतलब होता है ten litre oxygen gas produce हुई, किससे? जी हाँ, decomposition of one litre of H two O two, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए twenty V H two O two, इसका मतलब क्या है? Twenty litre of oxygen gas at S T P N T P is produced by decomposition of one litre of what? H two O two. मतलब भैया जो भी V लिखा है ना वही Volume Strength है, अगर ऐसे डायरेक्ट क्वेश्चन आता है तो। चलिए अब हम बढ़ते हैं कुछ और डिटेल में।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर आपको ऐसा कुछ डेटा में दे दिया X volume strength of H two O two solution, इसका मतलब क्या होता है बच्चों? X volume strength of H two O two solution का मतलब X litre of O two is produced by decomposition of one litre of H two O two. जहाँ पे हम नंबर यूज करते थे वहाँ पे हमने x use कर लिया। Sir X is very painful. हाँ, अरे भाई वो x की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, यहाँ पे जस्ट एक अल्फ़ाबेट लिया है मैंने कंसेप्ट को समझाने के लिए। X litre of O two gas is produce at S T P या फिर N T P by decomposition of one litre of H two O two. तो क्या मैं यहाँ से ऐसे कह सकता हूँ कि अगर x volume strength है तो उससे x litre O two gas निकलेगा, x volume strength है तो उससे कितना गैस निकलेगा? Oxygen x litre. और x litre को मैं मोल में कैसे कन्वर्ट कर सकता हूँ? Simple, divided by twenty two point four, क्योंकि आप सब जानते हैं नंबर ऑफ मोल्स का फॉर्मूला क्या है बच्चों, is equal to given volume upon twenty two point four at S T P. तो जो भी आपका वॉल्यूम है वो x x divide by twenty two point four, इससे क्या आ जाएगा? मोल आ जाएगा। तो चलिए मैं एक इक्वेशन से आपको समझाता हूँ। अगर मैं इन जनरली दो मोल H two O two को तोड़ूं तो दो मोल पानी के बनेंगे और एक मोल ऑक्सीजन गैस बनेगा। कितना बनेगा? एक मोल ऑक्सीजन गैस। और अगर सॉल्यूशन का वॉल्यूम स्ट्रेंथ x litre है तो x litre of oxygen gas निकला है, उसे मैंने किससे डिवाइड कर दिया? ट्वेंटी टू पॉइंट फोर से। ठीक है, x litre को किससे डिवाइड कर दिया? ट्वेंटी टू पॉइंट फोर से। तो ये देखिए x divide by twenty two point four is what? Mole of O two, बराबर। मतलब अगर एक मोल ऑक्सीजन आ रहा है तो वो दो मोल से आएगा, अगर दो मोल ऑक्सीजन आ रहा है तो वो चार मोल H two O two से आएगा। ठीक उसी तरह से x upon twenty two point four mole of O two आया है तो ये किससे आएगा? Two into x upon twenty two point four. चलिए एक बार और देखते हैं। जो भी आप यहाँ पे देख रहे हैं कोएफिशिएंट ऑक्सीजन का वो मोल है और उसका डबल कौन है? H two O two. अगर ओ टू एक मोल है तो एच टू ओ टू दो मोल है, अगर ओ टू दो मोल होगा तो H two O two four होगा। तो यहाँ पे मोल कितना है? X upon twenty two point four. तो यहाँ पे कितना आ जाएगा? Two x upon twenty two point four mole of H two O two. तो मैंने क्या किया प्यारे बच्चों, मैंने वॉल्यूम ऑफ ऑक्सीजन से मोल निकाल लिया और फिर मोल से मैंने ये पता कर लिया कि कितने mole H two O two use हुआ है। आ गया समझ में? और उस mole of H two O two से मैं concentration of H two O two solution निकाल लूंगा। जी हाँ सर, चलिए अभी आगे बढ़ते हैं।
भैया रुको मत, पढ़ते जाओ। ये देखिए, अगर आपको याद हो तो यहीं पे हम थोड़ी देर पहले रुके थे। X upon twenty two point four mole और ये x upon twenty two point four. Sir ये इलेवन पॉइंट टू, जी हाँ मैं इसकी बात कर रहा हूँ, two into x upon twenty two point four, two से ये कैंसिल हो गया, कितना आ गया इलेवन पॉइंट टू मोल। ये इससे कितना आता है? जी हाँ इतना आता है। और अभी आपने डेफिनेशन देखा कि जो वॉल्यूम ऑफ ऑक्सीजन प्रोड्यूस होता है decomposition of one litre of H two O two, मतलब ये जो पूरा प्रोड्यूस हुआ है ये कितने से प्रोड्यूस हुआ, एक लीटर के डिकम्पोजिशन से। तो मतलब हमें एक चीज़ पता चल गई कि एच टू ओ टू का जो वॉल्यूम है वो एक लीटर है। तो ये है आपके मोल और वॉल्यूम हो गया एक लीटर। तो what is molarity? Molarity is nothing but x upon eleven point two, that is number of moles divided by volume of solution in litre. A sir मुझे ये समझ में नहीं आया, आपने इस सोल्यूशन का वॉल्यूम कैसे एक लीटर ले लिया? अरे मेरे भाई, मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही आपको बताया था कि volume strength क्या होता है, volume of O two produce by decomposition of one litre of what, H two O two, right. तो मैंने कितने मोल आ, कितने लीटर ऑक्सीजन प्रोड्यूस करा दिया था, एक्स, उसको मैंने मोल में कन्वर्ट किया। तो ये जो एक्स लीटर ऑक्सीजन आया था ये कितने से आया था? जी हाँ, decomposition of what, one litre of H two O two. फिर मैंने उसे मोल में कन्वर्ट कर दिया, तो mole x upon twenty two point four ये कितने से आया, एक लीटर से। तो फिर उस मोल से मैंने क्या किया, mole of H two O two ढूंढ लिया, ठीक है। और ये एक मोल कितने में है, मतलब ये जो मोल है ये कितने में है, एक लीटर में। तो यहीं से प्यारे बच्चों मुझे molarity of H two O two का फॉर्मूला मिल गया। अगर आप ध्यान से देखें तो ये देखिए, molarity is equal to x upon eleven point two into one upon one litre. जिसे ये जो फॉर्मूला है मोलारिटी का ये यहाँ से आया है, number of moles upon volume of solution in litre. इसी को ऐसे लिखते हैं, वॉल्यूम अपॉन इलेवन पॉइंट टू, ये नंबर ऑफ मोल्स हो गया, और ये one upon volume in litre जो कि एक लीटर है। I hope आपको समझ में आ गया। अब आप सब जानते हैं ये मोलारिटी हो गई हमारी, ओके। अब मोलारिटी आ गई तो स्ट्रेंथ भी निकाल सकते हैं। स्ट्रेंथ का फॉर्मूला क्या होता है, molarity into what, eleven point two. यहाँ से आपको स्ट्रेंथ मिल जाएगा, volume strength. ये देखिए एक्स क्या है, एक्स बहुत ही पहले मैंने आपको बताया था, x is nothing but volume strength of H two O two. तो अगर आपको volume strength निकालना है तो मोलारिटी से इलेवन पॉइंट टू को मल्टीप्लाई कर दीजिए, इससे आपको क्या एच टू ओ टू का स्ट्रेंथ मिल जाएगा, that is volume strength, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं। ये भाई साहब ऊपर चलिए, अब यहाँ पे हम देख लेते हैं valency factor of H two O two. तो एच टू ओ टू का जो वैलेंसी फैक्टर होता है बच्चों वो होता है टू, ठीक है। तो अब इसी के साथ हम नॉर्मेलिटी निकाल लेते हैं। What is normality? Normality is equal to molarity into valency factor. Okay, तो normality is equal to what, ये मोलारिटी है इंटू टू किया, अब इससे ये कैंसिल हो जाएगा और कितना आ जाएगा फाइव पॉइंट सिक्स। तो this is your formula, normality is equal to volume strength upon five point six. मैं इन शॉर्ट ये कहना चाहूँगा कि मैंने volume strength को नॉर्मेलिटी से रिलेट कर दिया, ठीक है बच्चों। चलिए अभी आगे देखते हैं। जी हाँ, आप यहाँ पे एक स्ट्रेंथ का भी फॉर्मूला देख सकते हैं। जी हाँ, ये जो x है ये volume strength है, volume strength, बट यहाँ पे ये जो स्ट्रेंथ लिखा गया है ये सोल्यूशन का कॉन्सेंट्रेशन है, ठीक है। This volume strength is related to volume या फिर you can say litre of oxygen produce, जबकि ये सोल्यूशन का कॉन्सेंट्रेशन बता रहा है कि कितने ग्राम कितने ग्राम H two O two एक लीटर में प्रेजेंट है। तो स्ट्रेंथ कैसे निकालेंगे आप? Molarity into molecular weight. तो मोलारिटी आपने अभी थोड़ी देर पहले कैलकुलेट किया था, कितनी थी molarity? X upon eleven point two. तो मॉलिक्यूलर वेट कितना है? Thirty four. आप इससे मल्टीप्लाई कीजिए थ्री पॉइंट जीरो थ्री, ये हमारा फाइनल आंसर आ गया। I hope आप सबको ये समझ में आया। चलिए अभी आगे देखते हैं। हम महाशय टाइम ले लेते हैं, टेक्नोलॉजी है कितना भी है, ह्यूमन के कंट्रोल में तो है नहीं, कभी कभी कंट्रोल में हो भी जाती है, कभी कभी आगे भी बढ़ जाती है। आपने ट्रांसफॉर्मर मूवी का लेटेस्ट वर्जन तो देखा ही होगा, कैसे रोबोट ह्यूमन लाइफ को चलाने में सक्षम हो जा रहे हैं। सब ए आई का कमाल है मेरे बच्चों। चलिए भाई हो जाइए। अब देखिए यहाँ पे स्ट्रेंथ के बाद क्या आ गया, weight percent by volume. Weight percent by volume हम सब जानते हैं, वेट परसेंट बाय वॉल्यूम जो होता है वो होता है strength upon ten. Weight percent by volume is nothing but strength upon ten. देखिए सिंपल सा है, स्ट्रेंथ और वेट परसेंट बाय वॉल्यूम में सिंपल सा रिलेशन है। जो स्ट्रेंथ होता है वो हम एक लीटर में ढूंढते हैं, मतलब थाउजेंड एम एल में, और जो वेट बाय वॉल्यूम होता है वो सौ एम एल में ढूंढते हैं। वेट बाय वॉल्यूम किस में ढूंढते हैं? सौ एम एल में। तो अगर आप वेट बाय वॉल्यूम को दस से मल्टीप्लाई करोगे तो सौ के बदले कितना हो जाएगा, एक हज़ार एम एल। तो सेम वही चीज़ आप कर सकते हो, वेट बाय वॉल्यूम कितने में आता है, हंड्रेड में, तो स्ट्रेंथ को कितने से डिवाइड कर दो, दस से, क्योंकि स्ट्रेंथ कितने में होता है, थाउजेंड में। थाउजेंड को टेन से डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा, hundred. Simple. So strength divide by ten is equal to weight by volume. तो यहाँ पे ये देखिए मैंने क्या कर दिया, जी हाँ, स्ट्रेंथ जो था हमारे सोल्यूशन का स्ट्रेंथ जो था थ्री एक्स, उसको कितने से डिवाइड कर दिया, टेन से। तो what is strength, strength जो था वो थ्री एक्स था या फिर three point zero three x, और इसी को मैंने कितने से डिवाइड कर दिया, टेन से। तो आंसर कितना आ जाएगा, ज़ीरो पॉइंट थ्री एक्स, या फिर आपको एक्यूरेट जाना है तो zero point three zero three x. ये मिल गया आपका final answer to calculate what, volume strength of H two O two. अब आपको इसके ऊपर न्यूमेरिकल भी करना है, ओके, आप चाहो तो इसके इस कंसेप्ट के ऊपर न्यूमेरिकल भी कर सकते हो, या फिर हम किसी और दिन आपके रिक्वेस्ट पे न्यूमेरिकल भी ले लेंगे, आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। तो प्यारे बच्चों, I hope आपको ये कंसेप्ट बहुत ही अच्छे से समझा होगा। तो इसी तरह की वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के बीच भी इसके लिंक को शेयर कर दीजिए। चलिए मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।